एक समय की बात है जब भगवान शंकर नारद और पार्वती को साथ में लेकर पृथ्वी पर भ्रमण करने के लिए चल दिए। भ्रमण करते हुए वह तीनों एक गांव में जा पहुंचे। उस दिन चैत्र मास की शुक्ल तृतीया थी। गांव के लोगों को जब शंकर जी के आने की सूचना मिली तो धनी स्त्रियां उनके पूजनार्थ नाना प्रकार के रुचिकर भोजन बनाने में लग गईं। इसी कारण से उन धनी स्त्रियों को काफ़ी देर हो गई। दूसरी ओर निर्धन घर की स्त्रियों ने जैसे बैठी थी वैसे ही थाल में हल्दी, चावल, जल ले जाकर शिव और पार्वती की पूजा अर्चना की। अपार श्रद्धा भक्ति में देखकर उन स्त्रियों को पार्वती ने पहचाना तथा उनकी भक्ति पूर्वक दी गई वस्तुओं को स्वीकार भी किया और उन सबके ऊपर सुहाग रूपी हल्दी छिड़क दी। इस प्रकार मातेश्वरी गौरी माँ से आशीर्वाद तथा मंगल कामनाएं प्राप्त कर वह स्त्रियां अपने अपने घर चली गईं। इसके बाद धनी स्त्रियां सोलह श्रृंगार, छप्पन प्रकार के व्यंजन सोने के थाल में सजाकर आईं। तब भगवान शंकर ने शंका व्यक्त करते हुए कहा, पार्वती जी, तुमने सारा सुहाग प्रसाद तो साधारण स्त्रियों में बांट दिया, अब इन सबको क्या दोगी? पार्वती जी ने कहा, आप कृपया करके उनकी बात छोड़ दें, उन्हें ऊपरी पदार्थों से निर्मित रस दिया है, इसलिए उनका सुहाग धोती से रहेगा, परंतु इन लोगों को मैं अपनी उंगली चीर कर रक्त सुहाग रस दूंगी, जो मेरे समान ही सौभाग्यशालिनी बन जाएंगी। अस्तु, जब धनी स्त्रियां शिव और पार्वती का पूजन कर चुकी तो पार्वती ने अपनी उंगली चीर कर उसके रक्त को उनके ऊपर छिड़क दिया और कहा, तुम सब वस्त्राभरणों का परित्याग कर मोह माया से रहित होकर तन मन धन से पति सेवा करना तथा प्रणाम करके कुलीन स्त्रियां भी अपने अपने घर लौट आईं तथा पति परायण बन गईं। छिड़का खून जिसके ऊपर जैसा पड़ा था उसने वैसा ही सौभाग्य प्राप्त किया। इसके पश्चात पार्वती जी ने पति से आज्ञा से नदी में जाकर स्नान किया, बालू का महादेव बनाकर पूजन किया, भोग लगाया और प्रदक्षिणा करके दो कणों का प्रसाद खाकर पार्वती ने मस्तक पर टीका लगाया। उस पार्थिव शिवलिंग से शिवजी प्रकट हुए और पार्वती को वरदान दिया, आज के दिन जो भी स्त्री मेरी पूजा और तुम्हारा व्रत करेंगी उनके पति चिरंजीव रहेंगे तथा अंत में उन्हें मोक्ष मिलेगा। भगवान शिव यह वरदान देकर अंतर्ध्यान हो गए। इसके बाद पार्वती जी नदी तट से चलकर उस स्थान पर आईं जहां पर वह पतिदेव और ऋषि नारद को छोड़कर गई थी।
शिव ने विलंब का कारण पूछा तो इस पे पार्वती ने उत्तर दिया, मेरे भाई भाभी नदी के किनारे मिल गए थे। उन्होंने मुझसे दूध भात खाने तथा ठहरने का आग्रह किया। इसी कारण से मुझे आने में देर लग गई। ऐसा सुनकर अंतर्यामी भगवान शिव स्वयं दूध भात खाने के लिए चल दिए। पार्वती जी ने जब यह जाना कि अब तो पोल खुल जाएगी, तब वह अधीर होकर पति से प्रार्थना करती हुई शंकर जी के पीछे पीछे चल पड़ी। पार्वती ने जब नदी की ओर देखा तो पाया कि एक सुंदर सा महल बना हुआ है। उसमें पार्वती के भाई भाभी विद्यमान थे। ये लोग जब वहाँ पहुँचे तो उन लोगों ने उनका सप्रेम स्वागत सत्कार किया। दो दिन तक तीनों ने उनका आतिथ्य स्वीकार किया। तीसरे दिन सुबह पार्वती के द्वारा चलने के आग्रह को ठुकरा दिया। इससे देवी काफ़ी नाराज हुई और अकेले ही चल पड़ी। मजबूर होकर महादेव को उनका अनुसरण करना पड़ा। नारद भी साथ में थे। तीनों व्यक्ति चलते चलते काफ़ी दूर निकल आए। शाम होने पर शिवजी ने बहाना बनाया कि मैं तो तुम्हारे मायके में अपनी माला ही भूल आया हूँ। इस पर पार्वती माला लाने को तैयार हुई, किंतु शिवजी की आज्ञा से ना जा सकी। नारद जी वहाँ गए। वहाँ जाकर देखते हैं कि ना तो वहाँ कोई महल है, ना ही पार्वती जी के भाई भाभी हैं। वहाँ किसी भी चीज़ का कोई नामो निशान ही नहीं है और ना ही वहाँ पर कोई माला दिखाई पड़ रही है, बल्कि घोर अंधकार में नरसंहारक हिंसक पशु विचरण कर रहे हैं। इस अंधकारपूर्वक भयावह वातावरण को देखकर नारद जी बहुत ही चकित हुए। अचानक बिजली चमकने से चमक में वृक्ष पर टंगी हुई माला नारद जी को दिखाई पड़ी। वह भयभीत होकर जल्दी से शिवजी के पास पहुंचे और उन्हें सारा वृत्तांत कह सुनाया। इस प्रसंग को सुनकर हंसते हुए शिवजी ने नारद से उसका आदि मूल कारण बताया। हे मुनि, आपने जो कुछ भी दृश्य देखा वह सब पार्वती की अनोखी माया का प्रतिफल है। वे अपने पार्थिव पूजन की बात को आपसे गुप्त रखना चाहती थी, इसलिए उन्होंने झूठा बहाना बनाया था। फिर उस असत्य को सत्य करने के लिए उन्होंने अपने पतिव्रत धर्म की शक्ति से झूठे महल की रचना की। अपितु सच्चाई को उभारने के लिए ही मैंने माला लाने के लिए तुमसे दोबारा उस स्थान पर भेजा था। ऐसा जानकर महर्षि नारद ने माता पार्वती के प्रतिव्रत प्रभाव से उत्पन्न घटना की मुक्त कंठ से प्रशंसा की। जहाँ तक उनके पूजन की बात को छुपाने का सवाल है, वह भी समीचीन ही जाना पड़ता है, क्योंकि पूजा छिपाकर ही करनी चाहिए। पार्वती जी के अनुसार जो स्त्रियां इस दिन को गुप्त रूप से पति का पूजन कार्य संपादित करेंगी, उनकी कृपा से समस्त मनोकामनाएं पूर्ति होगी तथा उनके पति भी चिरंजीवी होंगे। जिस प्रकार पार्वती जी ने व्रत को छिपाकर किया था, उसी परंपरा के अनुसार आज भी पूजन के अवसर पर पुरुष उपस्थित नहीं रहते हैं।
हर साल यह व्रत चैत्र शुक्ल तृतीया को होता है। इस दिन सुहागन स्त्रियां व्रत रखती हैं। गणगौर शब्द गण और गौर दो शब्दों से बना है। गण का अर्थ है शिव और गौर का अर्थ है पार्वती। कहा जाता है इस दिन भगवान शंकर ने अपनी अर्धांगिनी पार्वती तथा पार्वती ने तमाम स्त्रियों को सौभाग्य वर दिया था। पूजा के समय मिट्टी की गौरी माँ यानी गौर बनाकर उस पर चूड़ी महावर सिंदूर चढ़ाने का विशेष महत्व है। चंदन, अक्षत, धूप, दीप, नैवेद्य से पूजन करने, सुहाग सामग्री चढ़ाने और भोग लगाने का नियम है। यह व्रत करने वाली स्त्रियों को गौर पर चढ़े सिंदूर को अपनी मांग में लगाना चाहिए। यह बहुत ही शुभ माना जाता है। यदि आपको ये कहानी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें व बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें ताकि हमारे चैनल के सभी नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल पाएँ। तब तक के लिए धन्यवाद।